इलेक्शन उससे नहीं जीतते हैं, इलेक्शन बुनियादी तौर पे EVM से जीतते हैं। उसकी सबसे बड़ा सबूत यह है, MODI जी ने अपने सारे बड़े बड़े लीडर्स को दरवाजा दिखा दिया। किसी की जरूरत नहीं है MODI जी को, सिर्फ EVM की जरूरत है। EVM की मशीनें बनाई इसलिए जा रही हैं कि MODI जी जो सारी सीटें जीतते हैं, वो सारी क्या, जितनी सीटें चाहेंगे वो उतनी जीतेंगे EVM से। तो EVM की जो इलेक्शन कमीशन की सील होगी वो भी आप लोगों के सामने लाइव खोलेंगे, लाइव हैक करके दिखाएंगे, लाइव दिखाएंगे कि आप किसी भी बटन पे उंगली दबाओ बीजेपी के उतने वोट आएंगे ही, लाइव दिखाएंगे। पेपर से चुनाव हो जाएगा तो कौन सा हंगामा हो जाएगा, किसका नुकसान हो जाएगा? हमें मतलब है कि देश में निष्पक्ष चुनाव होने चाहिए, जनता की आवाज से जीते हुए लोग PARLIAMENT में, असेंबलीज में जाने चाहिए, EVM से जीते हुए लोग PARLIAMENT और असेंबली में नहीं जाने चाहिए। और मशीन के अंदर की गारंटी सिर्फ एक है, क्योंकि MODI जी कह रहे हैं इसमें कोई गड़बड़ नहीं होती। MODI जी की छप्पन इंच की छाती नाप के दिखा दो, अगर छप्पन इंच की छाती है तो वो सच्चे हैं, अगर नहीं है तो वो झूठे हैं। अगर छप्पन इंच की छाती नहीं है तो हर चीज झूठ है, खासतौर पे EVM तो झूठी है। एक ही गारंटी है ना उसकी कि हम कह रहे हैं इसलिए मान लो कि सच है ये, ऐसे कैसे मान लें? इसीलिए तो कहते हैं ना बार बार एक नारा आएगा तो, तो EVM से आएगा तो MODI ही, और EVM नहीं होएगा तो जाएगा तो MODI ही।
इसकी कोई परमिशन है या कौन कौन आपके साथ होगा, क्या आपका प्रोसीजर पूरा ये?
पहले तो आप ये बताइए, मैंने घेराव का शब्द का प्रयोग यूज किया है कभी, या हमारे तीनों में से किसी ने घेराव शब्द का यूज किया है?
किस तरीके से आप करना चाह रहे हैं? आप पहुंचेंगे वहां पर, धरना देंगे क्या?
हम लोग एक, एक डेलीगेशन जाएगा
हाँ।
इलेक्शन कमीशन के आह्वान पे, ये उन्होंने 2017 से कर रखा है कि जो जागरूक नागरिक हैं वो आए और इस प्रोसेस को देखें और इसको ठीक करें। तो एक डेलीगेशन जाएगा पैदल चल के। हम इलेक्शन कमीशन को रिटर्न में भी रिक्वेस्ट दे रहे हैं, पुलिस को भी रिटर्न में बता रहे हैं, इसके लिए कोई परमिशन की आवश्यकता कानून में नहीं है। हम कोई ट्रैफिक डिस्टर्ब नहीं करेंगे, हम लोग थोड़े से लोग होंगे वो पैदल चल के जाएंगे बगैर किसी ट्रैफिक में व्यवस्था बिगाड़े कुछ भी किए। हमने मिशन सेव कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ से एक DELHI हाई कोर्ट में पिटीशन भी डाल रखी है, क्योंकि हमारी मुस्लिम महापंचायत को बार-बार कैंसिल कर रही है दिल्ली पुलिस। तो हमें ये बताए कि प्रोसीजर कोई है कानून का कि किस तरीके से कोई डेलीगेशन जाएगा किसी से मिलने, किस तरीके से कोई प्रदर्शन करना होगा, किस तरीके से कोई सभा करनी होगी। तो ऐसा कोई भी डायरेक्टिव ऑफिशियल दिल्ली पुलिस ने हाई कोर्ट में स्टेटमेंट दी थी कि हमारे पास ऐसी कोई डायरेक्शन या पॉलिसी कुछ भी नहीं है। कानून के हिसाब से आर्टिकल 19 है, हम सिर्फ मिलने जा रहे हैं, कोई प्रदर्शन करने नहीं जा रहे। और उनसे ये कह रहे हैं कि हमें 50, हमें देखिए इलेक्शन कमीशन तो खुश हो जाएगा इस बात से, तो हम ये हमारे, हमारे नौकर हैं इलेक्शन कमीशन के, जो चीफ इलेक्शन कमीशन है, भारत की जनता के नौकर ही तो हैं। मालिक नौकरों के पास जा रहे हैं एक रिक्वेस्ट लेके, तो नौकर मेरे ख्याल से जो इलेक्शन कमीशन के नौकर हैं देश की जनता के, वो हमें 50 ईवीएम्स हैंड ओवर कर देंगे। फिर ये भी हो सकता है ना कि हम हैक ना कर पाएं उसे, तो उनकी बात सही हो जाएगी। और अगर हम देश की जनता के सामने हैक करके दिखा देंगे तो इलेक्शन कमीशन जो इनडायरेक्टली हिंट कर रहा है देश की जनता को, जैसा सुप्रीम कोर्ट ने किया था, तो उस साबित हो जाएगी बात कि ये EVM की मशीनें बनाई इसलिए जा रही हैं कि MODI जी जो सारी सीटें जीतता है, वो सारी क्या, जितनी सीटें चाहेंगे वो उतनी जीतेंगे EVM से, तो उनके हाथ में है। इसीलिए तो कहते हैं ना बार बार एक नारा आएगा तो, तो EVM से आएगा तो MODI ही, और EVM नहीं होएगा तो जाएगा तो MODI ही।
यानी आप उस चुनौती को एक्सेप्ट कर रहे हैं जो चुनौती ये कहकर दी जाती है कि आओ और साबित करो।
यस, ये चुनौती मान रहे हैं आप, हालांकि इलेक्शन कमीशन ने चैलेंज भी लिखा था अपने प्रेस रिलीज में। हम चुनौती नहीं मान रहे, हम उनका इशारा मान रहे हैं कि आओ और इसकी चोरी पकड़ लो दुनिया के सामने, ताकि हमसे ये पाप होने से बच जाए। मैं तो इसको इस नज़र से देखता हूँ, इलेक्शन कमीशन ने जैसे सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने कहा था ना, आओ और हमारी रक्षा करो, इलेक्शन कमीशन गुहार लगा रही है आओ हमारी रक्षा करो देश की जनता से। और इसमें पुलिस के लोग जो हैं वो मेरे ख्याल से उन्हें हमें सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि इससे MODI सरकार की भी तो क्रेडिबिलिटी बढ़ जाएगी। क्योंकि इलेक्शन की मशीनें तो कोई, अब मैं उस डिटेल्स में नहीं जाना चाहता क्योंकि वो लंबी बात हो जाएगी, जो दो कंपनीज बनाती हैं वो कोई अपने घर में हंड्रेड परसेंट बन रही है क्या? बाहर से मेरे पास ये भी जानकारी है कि ये जैसे पेगासस इसराइल से आया है, ये मशीनों का भी जो मेन इक्विपमेंट्स हैं सब इसराइल से बन के आ रहे हैं। हैक कैसे होनी है, हैकेबल हैं या नहीं है, या प्री प्रोग्राम्ड हैं, ये सब हम उसी मशीन को खोल के दिखा देंगे ना आपके सामने, दुनिया के सामने। जो इलेक्शन कमीशन हमसे चाहता है, शायद हमने उनकी बात पकड़ ली है, लेकिन देश की जनता को आप सड़कों पे आना पड़ेगा। जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, हो सकता है वो इस बात से थोड़ा सा गुरेज कर रही हो कि ये इल्ज़ाम लगेंगे कि आप इलेक्शन लड़ते हो, लड़ते ही क्यों, मगर जब देश की जनता उनसे आह्वान कर रही है, हर एक देशभक्त व्यक्ति से, हर एक इंसाफ पसंद व्यक्ति से, हर एक संविधान के मानने वाले व्यक्ति से हम गुजारिश कर रहे हैं कि देश की जनता तो पॉलिटिकल पार्टीज भी है ना, उनके लीडर्स भी हैं, वो सब आए। ये भानु जी ने भी बताया, कपिल जी ने बताया, हमारी लड़ाई नहीं है, हमें थोड़ी मंत्री वो बनना है और प्राइम मिनिस्टर। तो
INDIA INDIA गठबंधन तो सर टूट गया आज।
फिर आप INDIA गठबंधन पे आ गए। ये देश टूटने से बचाने की बात हो रही है, हमें इससे कोई मतलब नहीं है कौन प्रधानमंत्री बने, कौन सरकार जीते, कौन हारे। हमें मतलब है कि देश में निष्पक्ष चुनाव होने चाहिए, जनता की आवाज से जीते हुए लोग PARLIAMENT में, असेंबलीज में जाने चाहिए, EVM से जीते हुए लोग PARLIAMENT और असेंबली में नहीं जाने चाहिए। हमारी आवाज, हमारा ये मतलब है, हमें INDIA गठबंधन या किसी गठबंधन से मतलब नहीं है।
EVM हैकिंग के सबूत तो है नहीं सर आपके पास।
EVM मशीन है जो हैक करूँ मैं, आप EVM मशीन दिलाओ तो उसे हैक करूँ ना। देखिए, मैं वही चैलेंज तो हम एक्सेप्ट कर रहे हैं, चैलेंज
चुनाव आयोग ने तो कहा है सर, चैलेंज किया चुनाव। बाईस पार्टियाँ गई थी, कोई भी नहीं ले पाया EVM, ना कर पाया सर देख।
नहीं तो हमें दे देना, हम ही कर देंगे, हम कोई पार्टी नहीं है, हम तो नागरिक हैं। हम हम दुनिया के सामने अलग अलग स्टेट्स में जाके EVM की जो इलेक्शन कमीशन की सील होगी वो भी आप लोगों के सामने लाइव खोलेंगे, लाइव हैक करके दिखाएँगे, लाइव दिखाएँगे कि आप किसी भी बटन पे उंगली दबाओ बीजेपी के उतने वोट आएँगे ही, लाइव दिखाएँगे। ये हम कह रहे हैं आप लोगों से।
लेकिन लोग तो कहते हैं सर चौदह से पहले EVM नहीं थी क्या?
थी थी बिल्कुल थी।
CONGRESS के टाइम पे भी EVM
CONGRESS के अंदर आरएसएस के बहुत सारे लोग थे, मैं नाम आज नहीं लेना चाह रहा क्योंकि विषय भटक जाएगा, जिन्होंने MODI के साथ साठगांठ करके MODI साहब को जिताया 2014 में भी EVM के माध्यम से जिताया, वरना इतनी सीटें नहीं आने वाली थी। तो CONGRESS के अंदर भी आरएसएस के लोग थे, बहुत सारे लोग तो अब छोड़ छोड़ के जा भी रहे हैं, उनके उनके चेहरे बेनकाब हो रहे हैं, आप सब लोग देख ही रहे हैं कैसे कैसे लोग जो इतने हार्डकोर कांग्रेसी बताते थे, कितनी मलाइयाँ और कितने मक्खन खाए जिन लोगों ने, वो CONGRESS को छोड़ छोड़ के जा रहे हैं।
तो CONGRESS को पता है सर,
तो ये क्यों? क्योंकि वो लोग सब उनके लोग थे या वो ईडी और सीबीआई से डर गए।
सर एक आम सा सवाल है कि जो मुख्य पार्टियाँ, विपक्षी पार्टियाँ हैं जिनको सीधे तौर पर नुकसान EVM से हो रहा है, जब वो चुनाव जीतती हैं या रिजल्ट आता है, जब उनके फेवर में नहीं जाता तभी ये सवाल उठता है, और वो खुले तौर पर EVM के खिलाफ लड़ाई क्यों नहीं लड़ेंगे?
तो CONGRESS जानती है सर क्या?
आप लड़ रहे हैं, मतलब वो पार्टियाँ जिनको सीधे तौर पर EVM नुकसान पहुँचा रही है, इसके पीछे की क्या वजह है?
सबसे बड़ा फायदा और नुकसान देश की जनता का है ना, तो जनता ये कर रही है। पॉलिटिकल पार्टीज को अगर कोई बेवकूफ़ बना देता है कुछ टाइम के लिए जिता के, क्योंकि लोकसभा चुनाव जीतना बहुत इंपॉर्टेंट है उनके लिए, या 20 से 25 परसेंट तक ही हैक कर रहे हैं अभी वो, तो ये उनके हाथ में है ना कि वो एक भ्रम भी तो बनाना चाहते हैं जिता के कि हम हर चुनाव नहीं जीत रहे। ये सब जो तरह तरह के जो ये जो इन्होंने सिस्टम निकाल रखे हैं ना जनता को धोखा देने के लिए कि ये कभी किसी के नाम पे कभी किसी के नाम पे, हमने अब जैसे बहुत सारी चीज़ें करते हैं, जो बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि इलेक्शन में, इलेक्शन लॉ में अपने आप में अपराध है, पर वो करते हैं, पर इलेक्शन उससे नहीं जीतते हैं वो। इलेक्शन बुनियादी तौर पे EVM से जीतते हैं। उसकी सबसे बड़ा सबूत यह है, MODI जी ने अपने सारे बड़े बड़े लीडर्स को दरवाजा दिखा दिया, किसी की जरूरत नहीं है MODI जी को। जब तक EVM है ना आडवाणी जी की जरूरत है, ना शिवराज सिंह जी की जरूरत है, ना योगी जी की जरूरत है, ना गडकरी जी की जरूरत है, ना किसी भी और राजनाथ सिंह जी की जरूरत है, किसी की जरूरत ही नहीं है उन्हें, सिर्फ EVM की जरूरत है। इसलिए सबको दरवाजा दिखा रहे हैं। ये, ये वसुंधरा राजे सिंधिया साहिबा को दरवाजा दिखाया, आप किस किस को आडवाणी जी को, मुरली मनोहर जोशी जी को किस तरीके से बेइज्जती कर रहे हैं, क्योंकि ज़रूरत ही नहीं है, ईवीएम है तो वो खुद हैं, वो जीतेंगे।
सर लेकिन आप ये लड़ाई जो है इस हर बार लड़ते हैं मतलब ईवीएम का मुद्दा उछलता है चुनाव के पहले बाद में लेकिन इस बार क्या अलग है? आप अलग क्या कर रहे हैं इसमें?
देखिए, हम लोग क्योंकि भारत के नागरिक हैं, हमारी ज़िम्मेदारी है संविधान बचाने के लिए। भानु जी, दूसरे लोग, हम सब लोग लड़ रहे हैं कितने दिनों से, तो हम अपनी कोशिश बंद कर दें। यही हो सकता है ना कि हम लोग भी कोशिश बंद कर दें, या फिर हो सकता है कि अब जनता जाग जाए और अगर सड़कों पे जनता आ जाएगी तो ईवीएम से नहीं, पेपर बैलेट से ही चुनाव होंगे। हम तो कोशिश कर रहे हैं, बाकी फल ना फल, क्या फ़ायदा होगा नुकसान होगा देश की जनता के हवाले। जब सुप्रीम कोर्ट ने छोड़ा है, इलेक्शन कमीशन बार बार हिंट कर रहा है, हम पे दबाव है। जो अभी आर्मी के चीफ थे उन्होंने बताया कि इतना बड़ा धोखा देश के साथ कर दिया इस सरकार ने, अभी रिटायर हुए हैं। तो ये सब लोग बोल रहे हैं, हम लोग भी कोशिश कर रहे हैं। जनता जुड़ गई, हम लोग अपनी जान हथेली पे लेके, हम पुलिस पता है हमें गोली भी मार सकती है, पाँच तारीख को और छः तारीख को हमें गोली भी मार सकती है। अभी आप सब लोगों ने देखा स्पेशल से के के स्पेशल स्टाफ वाले आए थे यहाँ पे। तो ये सब क्यों आ रहे हैं? पेपर से चुनाव हो जाएगा तो कौन सा हंगामा हो जाएगा, किसका नुकसान हो जाएगा?
सर सर पेपर से जो चुनाव हो
हमारी जान भी, मैं आपको ये कह रहा हूँ, हमारी जान भी जा सकती है, हमें जेल भी भेजा जा सकता है, फिर भी हम डेमोक्रेसी बचाने के लिए, संविधान बचाने के लिए अपनी सब तीनों भाई और बहुत सारे हमारे भाई बहनें अपनी जान हथेली पे लेके आगे आना है, तो जनता को भी आना चाहिए।
तो क्या सर CONGRESS जानती है इस बात को?
सर पेपर से जो चुनाव होता था तो वो भी जो है चोरी कर लिया जाता था। क्या गारंटी है कि वो नहीं चोरी होगा?
कोई चीज की गारंटी नहीं है पेपर बैलेट से भी, मैं बोल रहा हूं, बिल्कुल सच बात है ये, लेकिन पेपर से आपके पास नजर आने वाले सबूत हैं। इतनी बड़ी धांधली पेपर बैलेट में कभी नहीं हो सकती, हो ही नहीं सकती, क्योंकि वो एक एक पेपर बैलेट जब चुराया जाएगा उसके काउंटर फॉइल्स होते हैं, उसके सब सबूत होते हैं कि ये नकली है या असली है। इसमें तो कुछ करना ही नहीं है ना किसी को, ये तो नजर ही नहीं आ रहा ना मेरा वोट कहाँ है, वो तो मेरे हाथ में होता है ना मेरा वोट, जब काउंटिंग होगी तो मेरे हाथ में होगा, मेरे इलेक्शन एजेंट के पास होगा, वो हाथ में है, ये तो मशीन के अंदर है। और मशीन के अंदर की गारंटी सिर्फ एक है, क्योंकि MODI जी कह रहे हैं इसमें कोई गड़बड़ नहीं होती, तो मान लो आप। अब MODI जी की अगर एक देखिए एक चीज और है, हम अपना सब विड्रॉ कर लेंगे सारा आंदोलन, MODI जी की छप्पन इंच की छाती नाप के दिखा दो, अगर छप्पन इंच की छाती है तो वो सच्चे हैं, अगर नहीं है तो वो झूठे हैं। अगर छप्पन इंच की छाती नहीं है तो हर चीज झूठ है, खास तौर पे ईवीएम तो झूठी है। एक ही गारंटी है ना उसकी कि हम कह रहे हैं, इसलिए मान लो कि सच है ये, ऐसे कैसे मान लें?